हालो फ्रेंट्स मेरा नाम है स्वपने वार आपका बहुत पहुत सवगत है आपके अपने हिंदे टेक चैलल में जिसका नाम है टेक इंजिनियर तो दोस्तों आपने थम्झेल जोई पढ़ाई होगा तो किस तरीकी से दोस्तों जोई आप एक जोई लिंक कर सकते हो उसमें जो इस लिंक पर क्लिक करता हूँ तो फ्रेंट्स देखे लिंक पर क्लिक करने के पाद जोई इस तरीकी का मैरा प्रोफाइल फोटो आ जाता है उसके नीचे जोई मेरा यूजर नेम डिजिटल स्वक्लिक पोट है उसके पाद जोई विजेट मा वेबसाइट यूट्व चैनल लिंक इक ही लिंक मैं जोई आप आपके जोए यूट्यूब चैनल टीक्टों या फिर फेस बूक पर क्लिक पर चला जाएगा तो इस तरीक के आप एक ही लिंक में जो आप आपके multiple प्लैटफर्म या प्रोफाइल जो एक इस तरीके से लिंक कर सकते हो तो चलिए मैं आपको बता दो इसके लिए दोस्तों आपको मेले चलता हूँ टेक्स्टॉक पर तो सबसे बढल दोस्तों आपको गुगल पर एक विबसेट सर्च करने जिसका नाम है लिंक ट्रीं तो दीजिए यहां पर जोए विबसेट आ गई है लिंक ट्रीं तो फ्रीश इसको आपको open कर लेना है, open करने के बाद दोस्तों यहाँ पर कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा, तो सबसे पहले आपको यहाँ से sign up कर लेना है, sign up करने के लिए आपको यहाँ पर आपका mail id डालना है, इसके बाद यूजर नेम डालना है, इसके बाद आपका password रिपीट करना है, इसके बाद दोस्तों आपका account ग्रेट हो जाएगा, तो दोस्तों रेजिस्टरिशन करने के बाद आपको कुछ इस तरीके का इंटरफेस दिखाई देगा, तो दोस्तों यहाँ अगर आपके website का link डालना है, तो आपको यहाँ पर लिखना है, website, उसके बाद नीचे आपके website का link यहाँ पर डालना है, जिसके मेरे website का भी mail link यहाँ पर, तो देखें दोस्तों यहाँ पर जो भी आपका बटन पर show करना जाते हो headline वह आपको डालना है website हो गया आपका, या पर विजट माँ website हो गया या फिर विजट माँ यूटूब चालना हो गया और नीचे आपको आपका link डालना है, उसके बाद यह green हो जाएगा, जो यहाँ पर show करते हो अगर आप दोस्तों आपको इसको आपको आपको यहाँ पर show नहीं होगा, जो भी link आप यहाँ पर आप करते हो, वह आपके profile पर show नहीं होगा, इसको green करने के बाद on करने के बाद यहाँ पर show हो जागा, देखिए इस तरीके से, तो यह जो एक preview window है, आप यहाँ पर चेक कर सकते हो, किस तरीके से जो आपका profile यहाँ पर दिखने वाला है, दोस्तों links में आप multiple link डाल सकते हो, उसक इसके बाद दोस्तों नीचे जो यह theme का option है, इसके बाद दोस्तों आपका background प्रोफाइल का वो change हो जाएगा, आप जो भी background चाहे दोस्तों यहाँ जो भी theme चाहे यहाँ से choice कर सकते हो, अभी जैसे कि मैं यह theme choice करकर रखी है, उसके दोस्तों pro account में अगर आप चाहे तो इसक आप सब्तिकर करने के पर लाध को क्या करना है इस limits को copy करना है और दोस्तों इस link को copy करने के बाद में आप किसी बी प्लाटफर्म में पेस्ट कर सकते हो जैसे कि दोत करेंगे आपके सामने वाले जो यूजर्स होगे, फ्रेंड्स होगे या फिर क्लाइंट्स को और फ्रेंड्स देगी आपको यहाँ पर एक अच्छा उप्शन मिल जाता है जैसे कि Lifetime Analytics होगे मेरे जो व्यूज लिंक पर वो 36 है अब तक की तो वह एक अच्छा उप्शन है और इसके Analytics सब कुछ डिटेल्स में जानने के लिए आपको प्रेयर अकाउंट लेना होगा तो दोस्तो आशे करता हो कि आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो दोस्तो वीडियो को लाइक कीजिए चैनल को सब्सक्राइब कीजी और वीडियो को शेर कीजी